हेलो फ्रेंड्स रिकुul रिक्वेस्टेड रेसिपी मिल्कपाउडच आज में आपके लिए लेकिए आई år दिहां फ्रेंड्सट मिल्कपाउडरवबर लिए अपने घरह सकते हैं बहुत आसान रीका है अपविस मिठाई बनाने के लिए देजट को बनाने के लिए भी कर सकते हैं तो फ्रैंड इस मिलख पाउडर की रेशिपी के लिए एक लाइक तो बनता है प्लीज वीडियो को लाइक करें पूरा देखने के बाद अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करें अगर आप हमारी चैनल पर न नौटिफिकेशन्स ऐसे ही मिलते रहें सबसे पहले कड़ाई में हम आधा लीटर दूद करने रखेंगे फुल फेट मिल्क लेना है यहां पर मैंने अमूल कोल्ड का इस्तमाल किया है आप किसी भी दूद का इस्तमाल कर सकते हैं फुल फेट मिल्क होगा तो मिल्क पाउडर ज खास्तियान रखना है कि दूद को लगातार चलाना है दूद जलना नहीं चाहिए वनना जो आपके मिल्क पाउडर का टेस्ट है वो खराब हो जाएगा नॉन स्टिक पैन में ही बनाने की कोशिश करें तो आपका मिल्क पाउडर चिपकेगा नहीं जलेगा नहीं और वो दूद काफी हद तक गाड़ा हो चुका है अभी भी हम इसको चलाएंगे दो से तीन मिनिट तक गैस की फ्लेम को लो पर रखके हमें इसको चलाना है बिल्कुल मावा बनने की जो कंसिस्टंसी आ जाती है ना वही कंसिस्टंसी हमें यहां पर चाहिए और यह देखे यह अच कंस्टिक कड़ाई की वज़े से हमारा थोड़ा भी दूद वेस्ट नहीं होता है और इजिली हम सारा दूद कड़ाई से निकाल सकते हैं और अभी हम इसको धाली में अच्छे से स्प्रैड कर लेंगे तो ये दिखे dear friends मैने इसको अच्छे से spread कर लिया है जितना आप उसको पतला spread करेंगे उतना जल्दी ही dry होगा इसे हमें 2-3 दिन के लिए अच्छे से सुखा लेना है और सुखने के बाद ये देखे इस तरीके से बिल्कुल dry हो जाता है जब यह अच्छे से ड्राय हो जाए तब हम इसको ग्राइंड करेंगे इसमें थोड़ा भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए इस बात का खास ध्यान रखें हो सकता है मौसम के इसाब से दो दिन में यह ड्राय हो जाए और कभी कभी तीन से चार दिन भी लग सकते हैं अगर आप इसको घर में ही सुखा रहे हैं तो अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे और यह देखे हमारा मिल्क पाउडर रैडी है अच्छे से मैंने इसको यह देखे ग्राइंड कर लिया है अब यहां पर हम इसको मेजर कर लेंगे यह 125 ml का कप है और इसमें मैं यह मिल्क पाउडर एड कर रही है जो हाफ कप की मेजर्मे जितने मिल्क पाउडर में हमें शुगर जो है वो मेजर करके डालनी है तो तूटेबसपून जितनी हम इसमें शुगर एड करेंगे यहाँ पर आप यह चीज समझ सकते हैं कि आदा लीटर दूद में से जो मिल्क पाउडर बनाया है हमने उसमें तूटेबसपून शुगर अगर आप दूद की मेजरमेंट नहीं ले रहे हैं तो जो मिल्क पाउडर हमने बनाया उसको मेजर करके भी आप शुगर की मेजर ले सकते हैं मैंने इसको अच्छी से मिक्स कर लिया है और यह देखिए हमारा जो मिल्क पाउडर है वो रेड़ी है चलिए अब हम इसको एक पाउड में निकाल देंगे आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी मैंने बिना इस्ट के पाउडर एड़ किया था तो बहुत सारे वीवर्स ने पूछा था कि लॉग्डाउन की वज़े से मिल्क पाउडर तो अवेलेबल नहीं है तो हम पाउड कैसे बनाए बिना मिल्क पाउडर के भी आओ पाउड बना सकते हैं और अगर आप मिल्क पाउडर एड करना चाते हैं आपको मार्केट में नहीं मिल रहा है तो आप इस तरीके से घर पे मिल्क पाउडर बना के उसको यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब पर के पास में दिये के बैल आइकन को प्रेस करें और नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे सबी नए वीडियो के सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें